तो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे इस YouTube channel MasterJi पे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दो रुपए के इस तरह के सारे के सारे आठ ग्राम के कॉपर निकल के सिक्कों के बारे में, यानी कि इस तरह के बड़े साइज वाले दो रुपए के सिक्के जिनको उन्नीस सौ बयासी से लेकर उन्नीस सौ इक्यानवे के बीच में जारी किया गया था। तो आज की ये वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा अंत तक जरूर देखिएगा और इस वीडियो को एक लाइक और इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों अगर आप सब्सक्राइब करके इस बेल बटन को ऑल पे सेलेक्ट नहीं करेंगे तो आप हमारी आने वाली वीडियोस को नहीं देख पाएंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। तो दोस्तों यहाँ पर जो दो रुपए का सबसे पहला सिक्का आम चलन में आया था वो था नाइन्थ एशियन गेम्स की थीम का ये उन्नीस सौ बयासी का सिक्का। ये एक कमेमोरेटिव कॉइन था जिसको कि दो रुपए के पहले भारतीय सिक्के के रूप में जाना जाता है। तो दोस्तों इस सिक्के की थीम की बात करें तो ये है नवम एशियाई खेल यानी कि नाइन्थ एशियन गेम्स जो कि उन्नीस सौ बयासी में दिल्ली में हुए थे। यहाँ पर आप इसका लोगो भी देख सकते हैं जिसमें बीच में जंतर मंतर का चित्र बना हुआ है, वहीं इसके ऊपर सूर्य का चित्र दिखाया गया है। साथ ही नीचे की तरफ देखें तो यहाँ पर दिल्ली और उसके नीचे इसका मिंटिंग ईयर और इसका मिंट मार्क बना हुआ है। तो ये सिक्के जारी किए गए थे बॉम्बे और कैलकाटा के मिंटों से। तो इसके अलावा इस सिक्के के दूसरी साइड पर देखें तो यहाँ पर आपको ऊपर अशोक स्तंभ का चित्र सत्यमेव जयते के साथ दिख जाएगा और इसके नीचे अंकों में दो भी लिखा हुआ है। साथ ही इसके एक तरफ भारत रुपए और दूसरी तरफ इंडिया रुपीज लिखा गया है। साथ ही सिक्के का जो रिम है उसमें आठ कोनों वाला ये डिजाइन बना हुआ है। वहीं इसके एजेस हैं सिक्योरिटी एज। तो इस दो रुपए के जनरल सर्कुलेशन के सिक्के के साथ ही इसमें दस पैसे और पच्चीस पैसे के सिक्के भी जारी किए गए थे और इनके अलावा भी इनमें दो सिक्के और थे जो कि सिर्फ और सिर्फ प्रूफ और यूएनसी सेट्स के साथ आए थे, जिनमें था दस रुपए और सौ रुपए का ये सिक्का। तो इसके बाद दो रुपए का जो सिक्का जनरल सर्कुलेशन में आया था वो था उन्नीस सौ बयासी का यह नेशनल इंटीग्रेशन की थीम का सिक्का। ये सिक्का भी था एक कमेमोरेटिव इशू जिसको कि उन्नीस सौ बयासी में बॉम्बे और कैलकाटा की मिंटों से जारी किया गया था। तो ये सिक्के भी बनाए गए थे कॉपर निकल से और इनका भी वजन था आठ ग्राम। तो दोस्तों इस सिक्के के डिजाइन की बात करें तो यहाँ पर आपको देखने को मिलता है हमारे भारत देश का नक्शा जिस पर हमारा राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा बनाया गया है। साथ ही इसके ऊपर की तरफ राष्ट्रीय एकता और नीचे नेशनल इंटीग्रेशन लिखा हुआ है। वहीं नीचे की तरफ इसका मिंटिंग ईयर और इसका मिंट मार्क बना हुआ है। और इसके भी दूसरी तरफ के डिजाइन को देखें तो इसका डिजाइन भी पिछले सिक्के के ही जैसा है। वहीं इसके एजेस की बात करें तो ये भी है सिक्योरिटी एजेस। तो उन्नीस सौ में दो रुपए के इस थीम के सिक्के के साथ ही इसमें एक पचास पैसे का जनरल सर्कुलेशन का सिक्का भी जारी किया गया था। वहीं इस थीम पर दो सिक्के और भी बने थे, जो कि थे दस रुपए और सौ रुपए के ये सिक्के। मगर दोस्तों, ये दोनों ही सिक्के सिर्फ़ प्रूफ और यूएनसी सेट्स में आए थे। तो इसके बाद जो दो रुपए का सिक्का जनरल सर्कुलेशन में आया था, वो था 1990 का ये डेफिनेटिव क्वाइन यानी कि इससे पहले जो सिक्के उन्नीस सौ बयासी में जारी किए गए थे, वो थे कमेमोरेटिव इशू जबकि 1990 में सेम उसी डिज़ाइन में ये सिक्के दोबारा से जारी किए गए थे। लेकिन अब ये सिक्के आए थे डेफिनेटिव कॉइन्स के तौर पर। तो इन सिक्कों का डिज़ाइन भी लगभग वैसा ही था, जैसा कि आपने इस उन्नीस सौ बयासी के पिछले सिक्के में देखा है। बस फ़र्क था तो इसके ईयर का, यानी कि यहाँ पर आपको देखने को मिलता है 1990। तो ये सिक्के जारी किए गए थे भारत की तीन मिनटों से, जिनमें थी बॉम्बे, कैलकाटा और हैदराबाद की मिंट। और दोस्तों, इन सिक्कों के बाद जो दो रुपए के आठ ग्राम के सिक्के जारी हुए थे, उन सिक्कों को शायद ही अब तक किसी यूट्यूब वीडियो में कवर किया गया हो, यानी कि हो सकता है आप इन सिक्कों के बारे में पहली बार ही सुन रहे हो। तो यहाँ पर इनके बाद जो दो रुपए का आठ ग्राम का सिक्का आया था, वो था रिज़र्व बैंक ऑफ़ इंडिया की गोल्डन जुबली की थीम का ये सिक्का, जिसको कि उन्नीस सौ पचासी में जारी किया गया था। हालाँकि ये सिक्का एक नॉन सर्कुलेटिंग कमेमोरेटिव कॉइन था, यानी कि ये सिक्का कभी भी आम चलन में नहीं आया था। और ये दो रुपए का सिक्का देखने को मिला था सिर्फ़ इस तरह के प्रूफ सेट्स में, जिसमें इस सिक्के के अलावा शामिल थे पचास पैसे, दस रुपए और सौ रुपए के सिक्के, जिसमें से ऐसा पचास पैसे का सिक्का जनरल सर्कुलेशन में भी आया था। लेकिन ये दस रुपए और सौ रुपए के सिक्के सिर्फ़ प्रूफ और यूएनसी सेट्स में ही देखने को मिलते हैं। तो इस सिक्के की बात करें तो यहाँ पर आपको reserve bank of India Hindi में और अंग्रेज़ी में भी रिज़र्व बैंक ऑफ़ इंडिया देखने को मिल जाएगा। साथ ही सबसे नीचे की तरफ़ स्वर्ण जयंती और गोल्डन जुबली भी लिखा हुआ है। वहीं इसके बीच में आपको देखने को मिलता है आरबीआई का लोगो और साथ ही इसके नीचे है 1935 से उन्नीस सौ पचासी। वहीं सबसे नीचे बना हुआ है इसका मिंट मार्क जो कि है बी, जो कि बॉम्बे मिंट के प्रूफ सिक्कों पर बनाया जाता था। और इस सिक्के के पीछे का डिज़ाइन कुछ इस तरह का दिखता है। और दोस्तों यहाँ पर आज की इस वीडियो का जो आखिरी दो रुपए का सिक्का है, जिसको कि आठ ग्राम और कॉपर निकल की धातु से बनाया गया था, वो था दो रुपए का इस तरह का टूरिज़्म ईयर की थीम का सिक्का, जिसको कि उन्नीस सौ इक्यानवे में जारी किया गया था। और इसकी भी खास बात ये थी कि ये सिक्का भी सिर्फ़ प्रूफ और यूएनसी सेट्स में ही आया था, यानी कि ये सिक्का भी था एक नॉन सर्कुलेटिंग कमेमोरेटिव कॉइन, जिसको कि कभी भी आम चलन में नहीं लाया गया था। हालाँकि इस थीम का एक रुपए का सिक्का जनरल सर्कुलेशन में ज़रूर आया था। वहीं इस थीम पर एक पाँच रुपए का सिक्का भी जारी किया गया था, लेकिन वो भी आया था सिर्फ़ प्रूफ और यूएनसी सेट्स में। तो इस दो रुपए के सिक्के के डिज़ाइन की बात करें तो यहाँ पर आपको सबसे ऊपर की तरफ़ पर्यटन वर्ष और टूरिज़्म ईयर लिखा हुआ देखने को मिल जाएगा। वहीं इसके बीच में है इसका लोगो और नीचे की तरफ़ है इसका मिंटिंग ईयर उन्नीस सौ इक्यानवे।
साथ ही इसका मिंट मार्क बी बना हुआ है, यानी कि इसका मतलब भी यही है कि ये सिक्का है बॉम्बे मिंट का एक प्रूफ कॉइन, जबकि इस तरह के यूएनसी सेट के कॉइन में यहाँ पर आपको एक डायमंड मार्क देखने को मिलता है। तो दोस्तों ये तो हो गई इन सभी सिक्कों की पूरी जानकारियाँ। चलिए अब जान लेते हैं इस तरह के सभी सिक्कों की कीमतों के बारे में। तो यहाँ पर सबसे पहले सिक्के की बात कर लेते हैं जो कि है नवम एशियाई खेल वाला ये सिक्का। इन सिक्कों की फाइन कंडीशन में कीमत शुरू होती है दस रुपए से, वहीं यूएनसी कंडीशन में जाती है लगभग पचास रुपए तक। और बात करें उन्नीस सौ बयासी के इस तरह के नेशनल इंटीग्रेशन की थीम के सिक्के की, तो ये सिक्का अगर आपके पास बॉम्बे मिंट का है तो इसकी कीमत चल रही है दस रुपए से पचास रुपए तक। वहीं कैलकाटा मिंट के सिक्कों की कीमत भी लगभग इतनी ही है, यानी कि दस रुपए से पचास रुपए के बीच में, जो कि डिपेंड करती है कंडीशन पे। और इसी थीम के 1990 के सिक्कों की बात करें तो अगर आपके पास है इस थीम का बॉम्बे मिंट का सिक्का तो इसकी भी कीमत लगभग दस रुपए से पच्चीस रुपए के बीच में चल रही है। हालांकि इसमें कैलकाटा और हैदराबाद मिंट के सिक्के थोड़े से स्केयर होते हैं, जिनकी कीमत लगभग बीस रुपए से पचास रुपए के बीच में हो सकती है। और दोस्तों इस थीम के सिक्कों की ज्यादा जानकारी के लिए आप मेरी ये वाली वीडियो भी देख सकते हैं, जिसमें मैंने आप लोगों को दो रुपए के एक ऐसे पैटर्न कॉइन के बारे में भी बताया था जो कि लगभग साढ़े तीन लाख रुपए में बेचा गया था। तो ये वीडियो आपको मिल जाएगी ऊपर आई बटन में। तो इसके बाद जो अगला सिक्का रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की गोल्डन जुबली की थीम का था, इस तरह का एक सिक्का अगर आपको मिल जाता है तो उसकी कीमत लगभग पांच हजार रुपए तक चल रही है, जबकि इस तरह का चार सिक्कों वाला प्रूफ सेट लगभग दस हजार से बारह हजार रुपए के बीच में कीमत रखता है। वहीं ऐसा दो सिक्कों वाला यूएनसी सेट लगभग छह हजार से सात हजार रुपए की कीमत रखता है। तो इसके बाद जो लास्ट कॉइन है वो है टूरिज्म ईयर का उन्नीस सौ इक्यानवे का ये सिक्का। ये सिक्का भी अगर आपको कोई प्रूफ या यूएनसी सेट से तोड़ कर देगा तो उसके बदले में आपको लगभग दो हजार से तीन हजार रुपए तक देने पड़ सकते हैं। वहीं इस तरह का तीन सिक्कों वाला यूएनसी सेट आपको मिल सकता है लगभग पांच हजार रुपए तक। और इसी तरह के प्रूफ सेट की कीमत की बात करें तो ये कीमत जाती है लगभग साढ़े छह हजार से साढ़े सात हजार रुपए तक, यानी कि इस तरह के सेट्स भी आज के समय में रेयर माने जा सकते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैंने कोशिश की है दो रुपए के इस तरह के आठ ग्राम के कॉपर निकल के सभी सिक्कों को कवर करने की। आगे जो हमारे पास सिक्के आते हैं वो हैं छह ग्राम के इस तरह के कॉपर निकल के कमेमोरेटिव कॉइन्स। इन सारे सिक्कों को भी हम जल्द ही अपनी किसी अगली वीडियो में कवर करेंगे। हालांकि काफी सारे सिक्कों को मैंने पहले ही कवर कर लिया है, जैसे कि सुभाष चंद्र बोस जी के चित्र वाले ये सिक्के, जिनमें इस तरह का एक उन्नीस सौ छियानवे का सिक्का काफी ज्यादा रेयर होता है। और साथ ही इससे पहले हमने कवर किया था दो रुपए का इस तरह का चितरंजन दास जी का ये सिक्का, जिसमें भी एक ऐसा सिक्का है जिसकी कीमत लगभग तीस हजार रुपए तक जाती है। और इसके अलावा अगर आप लोग जानना चाहते हैं दो रुपए के स्टेनलेस स्टील के इस तरह के सिक्कों के बारे में, तो यहाँ पर भी इन सारे कमेमोरेटिव कॉइन्स को मैंने इस वाली वीडियो में कवर किया हुआ है। तो इन सारी वीडियोस के लिंक भी आपको ऊपर आई बटन में मिल जाएंगे। और अगर बात करें दो रुपए के डेफिनेटिव सीरीज के सिक्कों की, तो यहाँ पर मैंने इस वाली वीडियो में कवर किया था इस तरह का एक रेयर म्यूल कॉइन, जो सिक्का भी आज के समय में काफी ज्यादा रेयर होता है।
वहीं अगर आप इस तरह के नॉर्मल नेशनल इंटीग्रेशन की थीम के सिक्कों के बारे में जानना चाहते हैं तो इसमें भी एक Rare Coin आता है, जिसके बारे में मैंने आप लोगों को जानकारी दी थी अपनी इस वाली वीडियो में। तो ये सारी की सारी दो रुपए के सिक्कों से जुड़ी हुई वीडियोज आप लोगों को मिल जाएंगी ऊपर आई बटन में, तो आप इन सभी वीडियोस को देखना भी बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो दोस्तों I hope कि आप लोगों को आज की इस वीडियो से काफी ज्यादा नॉलेज मिली होगी और आपने इस वीडियो से काफी सारी नई बातें सीखी होंगी। तो अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक और शेयर नहीं किया है तो इस वीडियो को एक लाइक करके अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर कीजिएगा और हमें नीचे कमेंट करके ये भी जरूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, क्योंकि दोस्तों मैं यहाँ पर आप लोगों के लिए काफी ज्यादा मेहनत करता हूँ, तो आप लोग भी जब मेरी हौसला अफजाई करते हैं तो मुझे भी काफी अच्छा लगता है। तो दोस्तों इसी तरह की इंटरेस्टिंग और सच्ची वीडियोज आगे भी पाने के लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके उस घंटी के बटन को ऑल पे सेलेक्ट कर लीजिएगा, ताकि आपको आगे भी हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहें और आप देख सकें उन सारी ही वीडियोस को सबसे पहले। तो आज की हमारी इस वीडियो में इतना ही और आप सभी लोगों का इस वीडियो को पूरा अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।